Hello and welcome. हम इनपुट DEVICES पढ़ रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे फोर्टीन्थ इनपुट डिवाइस से स्टार्ट करेंगे हम आज, जिसका नाम है बारकोड रीडर। इससे पहले जो हमने इनपुट DEVICES पढ़े हैं वो थे पॉइंटिंग इनपुट DEVICES, और कुछ नॉन पॉइंटिंग इनपुट DEVICES भी हमने पिछले लेक्चर में आपको पढ़ाए। उन्हीं नॉन पॉइंटिंग इनपुट DEVICES को हम कंटिन्यू करेंगे। जितने भी ये DEVICES हैं ये हैं non pointing input DEVICES। Start करते हैं हम बारकोड रीडर से। इसका दूसरा नाम है बारकोड स्कैनर। अगर आए सवाल बारकोड रीडर का दूसरा नाम बारकोड स्कैनर। बारकोड अलग है, बारकोड रीडर अलग है। ये जो लाइन्स हैं इनको बोलते हैं बारकोड, जिससे ये कोड पढ़ा, पढ़ा जाता है उसको बोलते हैं बारकोड रीडर, जो इस बारकोड को रीड करता है। तो बारकोड रीडर या बारकोड स्कैनर क्या करता है? इन्हीं बारकोड्स को रीड करता है। ये जो ब्लैक एंड व्हाइट लाइंस है, इन्हीं बारकोड्स को रीड करता है। Vertical, vertical black and white lines, ठीक है, इन्हीं vertical black and white lines को बोला जाता है यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड भी। क्यों? क्योंकि ये यूनिवर्सली पाए जाते हैं प्रोडक्ट्स पे और इंटरनेशनली ये को, कोड एक्सेप्टेबल है और ये कोड यूनिक भी है प्रोडक्ट्स पे। मतलब, मतलब कि एक प्रोडक्ट पे सेम दो तीन प्रोडक्ट्स को मिला के सेम सेम कोड नहीं होगा, एक प्रोडक्ट पे एक ही ये बार कोड आपको मिलेगा। मतलब कि ये यूनिक है और ये इंटरनेशनली ये कोड एक्सेप्ट किया जाता है। ये रीड करता है बार कोड। कौन? बारकोड रीडर या बारकोड स्कैनर। ये black and white vertical lines, vertical lines को रीड करता है। ये बार कोड्स क्या होते हैं अगर आपको सवाल आए, ये बार कोड्स होते हैं black and white lines, vertical lines, और ये यूनिक होता है, एक प्रोडक्ट पे ये यूनिक होता है। अब इस पे क्या होता है सर, जब हम ये बार कोड्स को देखते हैं ना, ये बार कोड रीडर से हमको इंफॉर्मेशन क्या मिलती है? हमको इंफॉर्मेशन मिलती है प्रोडक्ट के बारे में, क्योंकि प्रोडक्ट्स के ऊपर होता है ये, गुड्स के होता ऊपर होता है ये, तो हमें इंफॉर्मेशन मिलती है प्रोडक्ट के प्राइस के बारे में, प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग कौन सी कंट्री है ये पता चलता है, डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग क्या है, एक्सपायरी डेट क्या है। यहां पे याद रख लेना कि अगर, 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 अगर 890 पहले तीन डिजिट्स हो तो वो है मेड इन इंडिया। यहां पे 890 नहीं है तो ये मेड इन इंडिया नहीं है। तो बार कोड हमें बताता है कहां पे मैन्युफैक्चरर है। बताइए अगर पहले तीन डिजिट्स 890 होते उसका मतलब क्या है? मेड इन इंडिया, इंडिया की कंपनी ने उसको बनाया।
अब बार कोड अलग है, बार कोड रीडर अलग है। बार कोड रीडर को इन्वेंट किसने किया, बार कोड को इन्वेंट किसने किया, ऐसे सवाल आ सकते हैं। बार कोड को इन्वेंट किया जोसेफ वुडलैंड ने, जोसेफ वुडलैंड ने। बार कोड रीडर को इन्वेंट किसने किया? जी लॉरल ने, जी लॉरर ने, ठीक है, जी लॉरर ने बार कोड रीडर को इन्वेंट किया। मगर दोनों के दोनों बंदे आईबीएम कंपनी में काम करते थे। आईबीएम आपको पता है, फुल फॉर्म पिछले लेक्चर आपने देखे होंगे। आईबीएम कंपनी में दोनों के दोनों बंदे काम करते थे। एक ने बारकोड को इन्वेंट किया, दूसरे ने बारकोड रीडर को इन्वेंट किया। अब है ऑप्टिकल मार्क रीडर, इसका दूसरा नाम है ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन। OMR का मतलब ऑप्टिकल मार्क रीडर या ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन, ठीक है, दोनों नाम है इसके, याद रखना। अब ये ऑप्टिकल मार्क रीडर क्या करता है? ये मार्क को रीड करता है। देखो आपने मार्क दिया ऐसे, ये इस मार्क को रीड करेगा। ये रीड करता है मार्क डाटा, ये देखता है प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ ये मार्क डाटा। फॉर एग्जांपल चार ऑप्शंस है और आपने एग्जाम दिया होगा, ओएमआर शीट आपके सामने होता था, आप एक को मार्क करते थे चार ऑप्शन में, अच्छी तरह मार्क करना पड़ता था, लिखा होता था उस एग्जाम में कि अच्छी तरह करना, तभी तो ओएमआर उसको रीड कर सकता था जब उसको अच्छी तरह मार्क किया होगा। तो यहाँ तक तो ठीक है। ये एग्जाम्स में, टेस्ट्स में ज़्यादा यूज़ होता है और सर्वेज में भी ये काफ़ी यूज़ होता है। लेकिन जब टेस्ट्स होते हैं तो ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट्स में ये काम आता है, क्योंकि ये देखता है कहाँ पे मार्क हुआ है, कहाँ पे मार्क नहीं हुआ। ऐसे ओएमआर शीट होता था ना, अब तो आप ऑनलाइन एग्जाम देते हो, ऑफलाइन में ऐसे ओएमआर शीट होता था ना, ये मार्केट जो पोर्शंस हैं ये वो रीड करता है और देखता है क्या सही ऑप्शन मारा है बंदे ने कि गलत तुक्का मारा है, ठीक है। अब इसको इन्वेंट किसने किया? Franklin, Franklin Lindquist, okay, Franklin Lindquist, Linds नहीं Lind, Franklin Lindquist, okay, Lindquist ने इसको इन्वेंट किया। उसके बाद है ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन, इसका दूसरा नाम क्या है? ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर। ये जो है नाम से पता चलता है, ये रीड क्या करेगा? Characters. O M R, M से मार्क, वो क्या रीड करता था? एम मतलब मार्क्स। ये क्या रीड करता है? कैरेक्टर। कैरेक्टर क्या होता है? A B C D one two three four A B और भी बाकी सारी चीजें, वो कैरेक्टर जो भी लिखा होता है वो कैरेक्टर है। अब ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन या optical character, oh sorry, optical character recognition या ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर क्या करता है? रीड, ये रीड करता है कैरेक्टर्स। अब इसको दूसरा, तीसरा नाम भी, ये नाम आ सकता है इंटेलिजेंट कैरेक्टर रिकॉग्निशन। किसका नाम है? O M O C R का ही ये नाम है, इंटेलिजेंट कैरेक्टर रिकॉग्निशन। अब ये तो नाम है, लेकिन ये रीड करता है कैरेक्टर्स। अब कैरेक्टर्स देखो, यहां पे कैरेक्टर्स हैं, ये रीड करेगा, ये रीड करेगा और इसी की इमेज ये आपको आउटपुट लैपटॉप के कंप्यूटर के स्क्रीन पे देगा। मतलब की बात यह है कि इन कैरेक्टर्स को ये रीड करता है, फिर इमेज उठाता है, मतलब इस टेक्स्ट की ये इमेज, इस टेक्स्ट का ये इमेज उठाता है शॉर्ट में। जैसे आप फोटो उठाते हो, देखो अगर आप इस पेज का फोटो उठाओगे ना, देखो ये आपके सामने पेज है, अगर आप उसका फोटो उठाओगे तो आपने क्या किया, स्कैनर भी वही करता है, ओसीआर भी वही करता है, इसका अच्छी तरह फोटो उठाता है। अगर आप इसका फोटो उठाओगे तो क्या होगा, आपका जो ये टेक्स्ट है वो बनेगा आपकी इमेज। क्या बनेगी आपकी इमेज, लेकिन कौन सी इमेज बनेगी वो जो आप मोबाइल में एडिट भी कर सकते हो। मकसद की बात सिर्फ ये है कि ये रीड करेगा कैरेक्टर्स, ये, अ, टेक्स्ट को इमेज बनाएगा। वैसे ऊपर नीचे लिखा है इधर, तो इमेज को आप हटा, हटा दो यहाँ पे। ये रीड करेगा कैरेक्टर्स जो टेक्स्ट लिखा हुआ है, ठीक है, उसको फिर ये इमेज बनाएगा, लेकिन डिजिटल इमेज बनाएगा, मोबाइल की इमेज बनाएगा, कंप्यूटर में इमेज स्क्रीन आएगा, डिजिटल टेक्सचुअल डाटा बनाएगा। शॉर्ट में जो आपके ये लिखाई है, इमेज को छोड़ो, जो आपकी ये टेक्स्ट है उसको ये डिजिटल टेक्स्ट बनाएगा। बहुत आसान है, डिजिटल टेक्सचुअल डाटा बनाएगा और उसी डिजिटल टेक्सचुअल डाटा को आपके मोबाइल में जब डाटा आता है, टेक्स्ट आता है, ये किताब आएगी तो आप उस किताब को एडिट भी कर सकते हो। तो ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन के तीन नाम हैं। ये क्या करता है, ये हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी बना सकता है स्कैनर की तरह। क्यों, बाहर लिखा है ना कॉपी, इसको सॉफ्ट कॉपी बना सकता है स्कैनर की तरह। ये रीड करेगा ये टेक्स्ट, फिर उनको ये बनाएगा इमेज या डिजिटल टेक्सचुअल डाटा बनाएगा मोबाइल में या स्क्रीन पे, वहां पे आप इसको एडिट भी कर सकते हो। इतने ही काम नहीं इसके, ये टेक्स्ट टू स्पीच भी करता है। टेक्स्ट जो पड़ा है उसको अंदर सॉफ्टवेयर में से इसको टेक्स्ट टू स्पीच भी ये कर सकता है। जो भी लिखा है वो स्पीच में आएगा, जैसे रोबोट बोलता है ना ओ ए ए बी सी डी, वैसा ही वैसा ही वैसा ही। अब ये तो टेक्स्ट टू स्पीच करेगा और ये ट्रांसलेशन भी कर सकता है। ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन आप बोलते हो ना, आपके मोबाइल में ये डालो ट्रांसलेशन करेगा, तो वो ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्नाइजेशन का ही फीचर होता है। मकसद की बात यह है कि ये बहुत सारे काम करता है, इसका फोटो उठाएगा, फिर आगे आप उस फोटो को मोबाइल में एडिट कर सकते हो। ये टेक्स्ट को स्पीच में कन्वर्ट कर सकता है, ये इस टेक्स्ट को ट्रांसलेट कर सकता है।
अब कंप्यूटर ने सीखा है कि किस, किस टेक्स्ट को किस तरह ट्रांसलेट करना, किस टेक्स्ट को किस तरह बोलना, ये कंप्यूटर ने सीखा हुआ है अपनी एक्सपीरियंस से, उसी को बोलते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है जब कंप्यूटर अपने एक्सपीरियंसेस से, अपनी एक्सपीरियंसेस से इंटेलिजेंट बन जाता है, लेकिन वो हमारी तरह इंटेलिजेंट नहीं है, वो आर्टिफिशियली इंटेलिजेंट है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे कि रोबोटिक्स में हम आगे देखेंगे कि कंप्यूटर कैसे सीखता है मुझे क्या बोलना है, कंप्यूटर रोबोट कैसे सीखता है मुझे सवाल को क्या जवाब देना है। उसको एक बार सिखाया गया होता है, उसको डॉग दिखाया गया होता है और बोला गया होता है ये डॉग है, तो जब भी वो देखता है वो बोलता है डॉग है, डॉग है, डॉग है। मतलब की बात यह है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है ये ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन की वजह से बार-बार जब ये काम करता है तो कंप्यूटर क्या, कंप्यूटर सीखता है कौन सी लाइन को मुझे किस तरह स्पीच करनी थी, कौन सी लाइन को मुझे किस तरह ट्रांसलेट करना था, इसी को बोलते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ठीक है, हमें आगे अच्छी तरह पढ़ना है। टेलीफोन बिल्स में इलेक्ट्रिसिटी बिल्स को पढ़ने के लिए, टेलीफोन बिल्स को पढ़ने के लिए, इंश्योरेंस, इंश्योरेंस पेपर्स को अच्छी तरह पढ़ने के लिए, पेपर, अ, पेपर, अ, पासपोर्ट डॉक्यूमेंट्स को अच्छी तरह स्कैन करने के लिए, पढ़ने के लिए, समझने के लिए, फेक तो नहीं है, रियल तो है, ठीक है ना, उनको फिर, उनको फिर मैच करने के लिए ओरिजिनल के साथ, इसमें, इसमें ये काम आता है ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन। ये किसने इन्वेंट किया? रे कुर्ज़वेल ने, रे कुर्ज़वेल ने। अब magnetic ink character recognition M I C R और एक है, ये भी कैरेक्टर्स को ही पढ़ता है, ये भी कैरेक्टर को पढ़ता है, ए बी सी डी और बाकी चीजों के ये पढ़ता है, यहां पे लिखे हुए हैं, ठीक है, कैरेक्टर्स को ये पढ़ता है, मगर ये मैग्नेटिक कैरेक्टर्स को पढ़ता है, मैग्नेटिक इंक वाले कैरेक्टर्स को ये पढ़ता है। देखो ये रीड करता है मगर मैग्नेटिक इंक या आयरन ऑक्साइड वाले कैरेक्टर्स को। मैग्नेटिक इंक, इंक खास तरह की इंक होती है जिसमें आयरन ऑक्साइड्स कुछ मिला, मिलावट होती है आयरन ऑक्साइड की, तो ये रीड करता है मैग्नेटिक इंक आयरन ऑक्साइड्स, और बहुत ज्यादा सिक्योरिटी होती है इसमें, इसलिए ये बैंक्स के चेक्स में इस्तेमाल होता है, चेक को पास करने के लिए, चेक को प्रोसेस करने के लिए, चेक को स्कैन करने के लिए, ठीक है। अब चेक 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 चेक, तो मैं आपको बैंक की चेक दिखाऊंगा। ये बीच में है ना, ये है M I C R code. कितने डिजिट्स का होता है ये? ये होता है 9 डिजिट्स का कोड, ठीक है। ये जो बीच में कोड है 9 डिजिट का कोड। पहले 3 डिजिट आपको दिखाएंगे सिटी, और 3 डिजिट्स आपको बताएंगे बैंक के बारे में, और 3 डिजिट्स आपको देंगे इंफॉर्मेशन ब्रांच के बारे में, ठीक है, वो यहां पे नीचे लिखा भी है। तो ये किसने इन्वेंट किया? स्टैनफोर्ड रिसर्च इंस्टीट्यूट ने, यूएसए। ये किसी बंदे ने इन्वेंट नहीं किया, ये इस, इस ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे बंदे थे जिन्होंने मिलके काम किया, इस कंपनी में बहुत सारे बंदे थे जिन्होंने मिलके काम किया।
इसमें 9 डिजिट होते हैं, जैसा मैंने आपको बताया, पहले 3 सिटी के बारे में, दूसरे 3 बैंक के बारे में, तीसरे 3 लास्ट 3 ब्रांच के बारे में। सवाल अगर आए मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन में जो M I C R code होता है उसमें लास्ट 3 क्या बताते हैं ब्रांच के बारे में, मिडिल 3 क्या बताते हैं बैंक के बारे में, पहले तीन फर्स्ट 3 क्या बताते हैं सिटी के बारे में, किसने इन्वेंट किया, किस में अक्सर ये इस्तेमाल होता है एम आई सी आर, ठीक है ना। ये, ये मैग्नेटिक इंक को रीड करता है, रिकॉग्नाइज करता है, स्कैन करता है। मैग्नेटिक इंक, इंक में खास क्या होता है? आयरन ऑक्साइड। ऐसे सवाल आ सकते हैं। और उसके बाद है Q R code, quick response code. Quick response code जो है ये क्या करता है? ये भी आपको प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन देता है, किसी आइटम के बारे में इंफॉर्मेशन देता है। प्रोडक्ट, प्रोडक्ट के ऊपर आपके पता, आपको पता है ऐसा कोड भी होता है। तो ये भी जैसे बार कोड आपको इंफॉर्मेशन देता है, वैसे भी ये कोड भी आपको इंफॉर्मेशन देता है। ये मगर मैट्रिक्स बार कोड है, ये ऐसे खड़ा खड़ा वर्टिकल बार कोड्स नहीं है, इसको बोलते हैं मैट्रिक्स बार कोड। तो क्यूआर कोड स्कैन करता है, रीड करता है, क्या मैं <clears throat> मैट्रिक्स बार कोड वो रीड करता है। अब क्यूआर कोड यहां पे मैंने लिखा, क्यूआर कोड रीडर मैंने लिखा ही नहीं। क्यों? क्योंकि क्यूआर कोड रीडर एक्चुअली एक सॉफ्टवेयर है, वो डिवाइस नहीं है। डिवाइस, डिवाइस के बदले बदले वो सॉफ्टवेयर है। सॉफ्टवेयर वो आप डालो अपने मोबाइल में और आपके मोबाइल अगर इसको सपोर्ट करता है क्यूआर कोड सॉफ्टवेयर को, तब वो देख सकता है क्यूआर कोड। तो क्यूआर कोड भी एक तरह का स्कैनर ही है। ये सारी चीजें हम स्कैनर पढ़ रहे हैं। देखो ये बार कोड भी एक तरह का स्कैनर ही है। क्यों? ये इसको स्कैन करता है। कौन सी लाइंस को? वर्टिकल लाइंस, उनको क्या बोलते हैं? बार कोड्स। किसने इन्वेंट किया? बोला मैंने। ओ एम आर भी स्कैनर ही है, ये भी स्कैन करता है, ये भी स्कैन करता है, फोटोग्राफी उठाता है, आप कह सकते हो। ये जो हार्ड कॉपी है, इसीलिए O M R code, code भी इस हार्ड कॉपी को के बदले कोई इंफॉर्मेशन देगा, अपने स्क्रीन में सॉफ्ट कॉपी में इंफॉर्मेशन मिलेगी आपको। तो ये भी एक तरह की स्कैनर ही है। जैसे ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये तो हार्ड कॉपी बाहर से है, इसकी इंफॉर्मेशन ये आपको स्क्रीन पे देगा, तो सॉफ्ट कॉपी में आपको मिलेगा इंफॉर्मेशन। तो ये सारे के सारे फोटो उठाते हैं, स्कैन करते हैं, ठीक है। और इनके बारे में मैंने आपको बता दिया। अब हम क्या पढ़ रहे थे? हाँ, ये भी तो खत्म हुआ। अब ये क्यूआर कोड जब हम पढ़ रहे हैं, इसका इन्वेंटर कौन है? डेंसो वेव। ये क्यूआर कोड रीडर एक तरह का सॉफ्टवेयर है, ये ज्यादातर मोबाइल DEVICES में भी इस्तेमाल होता है। ये देख लीजिए, मोबाइल से आप स्कैन कर सकते हैं, ऊपर से नीचे ऐसे स्कैनिंग होती है मोबाइल के अंदर स्क्रीन में, तो आपके इंफॉर्मेशन निकलते हैं उस प्रोडक्ट के बारे में। उसके बाद है M I D I keyboard. M I D I keyboard का दूसरा नाम है कंट्रोलर कीबोर्ड और म्यूजिकल कीबोर्ड। सवाल अगर आए म्यूजिकल कीबोर्ड या कंट्रोल कीबोर्ड का दूसरा नाम M I D I keyboard, ठीक है।
एम I D I की फुल फॉर्म क्या है, ये मैंने आपको पहले लेक्चर में बताया हुआ है, जो इसका पहले लेक्चर था, नीचे आप कमेंट करो, इससे पता चलेगा कि कितने बच्चों को याद है। देख के कमेंट नहीं करना, ऐसे ही ट्राई करना। उसके बाद है पियानो, हाँ हाँ, उसके बाद ये कहना, ये M I D I keyboard, इसका स्टाइल, इसकी शक्ल पियानो जैसी होती है। पियानो आपने बजाया होगा, मुझे पता है, या तो नहीं बजाया होगा, देखा होगा। तो पियानो जैसी स्टाइल होता है, ये पियानो की तरह ही होता है, जो दबा सकते हो आप बटन्स इस पे, ठीक है। ये प्रोफेशनल म्यूजिशियंस इस्तेमाल करते हैं म्यूजिक को साफ बनाने के लिए, म्यूजिक को और ज़्यादा हाई लेवल एडवांस्ड बनाने के लिए, ठीक है ना, म्यूजिक को और ज़्यादा स्ट्रांग बनाने के लिए। इसका इन्वेंटर कौन है? डेव स्मिथ और रॉबर्ट मूग। डेव स्मिथ और रॉबर्ट मूग, एम ओ ओ जी। उसके बाद है लेज़र रेंज फाइंडर। ये क्या काम करता है? ये लेज़र बीम की वजह से डिस्टेंस मेजर कर सकता है। ये लेज़र फाइंडर है, इसको देखना है ये सामा, ये, ये आगे कोई पहाड़ है या कोई भी, चलो ये जहाज में है रेंज फाइंडर, या ये समंदर में है, इसको देखना है आगे कुछ भी, कोई भी ऑब्स्टेकल आ गया तो ये क्या करेगा, ये लेज़र से लाइट छोड़ेगा, फिर वापस जब आएगी तो ये स्कैन करेगा उस लाइट को कि कितना टाइम लगा यहाँ तक वापस आने में, इस लेज़र बीम को कितना टाइम लगा वापस आने में। तो ऐसे ये काम करता है लेज़र रेंज फाइंडर। रेंज से आपको पता चलेगा, ये रेंज डिस्टेंस मेजर करता है लेज़र बीम की वजह से, इसीलिए लेज़र रेंज फाइंडर। ये भी इनपुट डिवाइस है, नॉन पॉइंटिंग डिवाइस है। इसको किसने इन्वेंट किया? John D, John D Myers, M Y E R S, Myers, John D Myers. उसके बाद है रिमोट कंट्रोलर, इसका दूसरा नाम है क्लिकर। ये एक जगह मैंने एसएससी में सवाल देखा हुआ है। रिमोट कंट्रोलर का और एक नाम क्या है, याद रखना, क्या है? क्लिकर। अब जो ये रिमोट कंट्रोलर है या क्लिकर है, ये क्या काम करता है, ये तो आपको पता होगा, रिमोट है, हाँ भाई, ये कंट्रोल करता है मशीन को, चाहे मशीन टीवी हो, डीवीडी हो, अब आजकल के लैपटॉप्स को भी रिमोट आया है, एसी हो, फ्रिज भी आधे आए हैं, अरे पीसी भी जो है ना पर्सनल कंप्यूटर, उनमें भी रिमोट कंट्रोलर आजकल आए हुए हैं। तो रिमोट कंट्रोल भी इनपुट डिवाइस है, क्योंकि यहां से आप बटन दबा रहे हो, स्क्रीन पे कुछ चढ़ रहा है, वो है आउटपुट। इसका दूसरा नाम क्लिकर। इसको किसने इन्वेंट किया? Nikola Tesla. ये आ सकता है सवाल, किसने इन्वेंट किया? Nikola Tesla. हाँ, ये भी याद रखना, ये एक ऐसा डिवाइस है जो ऑपरेट करता है दूसरे डिवाइस को, लेकिन ये कंट्रोल करेगा मशीन को, लेकिन शॉर्ट डिस्टेंस पे। ऐसा नहीं कि आप रिमोट कंट्रोलर एक शहर में ले जाओ और बोलो कि ये चल नहीं रहा है, सर ने गलत बोला, तो रिमोट कंट्रोल आपको पता ही होगा, ये तो आपको पता ही होगा भाई। <laughs> और उसके बाद है वेब कैम या वेब कैमरा। वेब कैमरा अलग भी हो सकता है, वेब कैमरा कंप्यूटर के ऊपर भी हो सकता है।
ये वेब कैमरा जो है ये इस्तेमाल होता है कंप्यूटर में, ये इनबिल्ड भी हो सकता है या ये बाहर भी हो सकता है। अगर बाहर होगा, अगर बाहर होगा तो आप यूएसबी या वाईफाई से कनेक्ट करना पड़-, कनेक्ट करना पड़ेगा इसको कंप्यूटर के साथ, तब जाके ये अच्छी तरह काम करेगा। वेब कैमरा को कनेक्ट करते हैं यूएसबी या वाईफाई से, किसके साथ? कंप्यूटर के साथ या लैपटॉप के साथ, साथ कनेक्ट करते हैं। फोटो उठाता है वो कंप्यूटर में जाता है, तब ये इनपुट डिवाइस है ना, यहीं से इंफॉर्मेशन लेता है, इनपुट डिवाइस है। ये टेली कॉन्फ्रेंस कॉन्फ्रेंस में ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। ये टेलीकॉन्फ्रेंस आपको पता है ना भाई, वीडियो कॉलिंग में और कॉन्फ्रेंस मीटिंग में, वीडियो कॉलिंग में शॉर्ट में आप कह सकते हो टेलीकॉन्फ्रेंसिंग में इस्तेमा-, इसका इस्तेमाल होता है। सिक्योरिटी पर्पस के लिए भी ये ज़रूरी होता है, क्योंकि आपको पता है वेब कैमरा लगा हुआ होता है जगह जगह पे और पता चलता है कि क्या होता है किसी मॉल के अंदर या किसी भी जगह, ठीक है। और उसके बाद इसको इन्वेंट किसने किया? पॉल जार्डिक्स एंड स्टैफोर्ड फ्रेजर ने। पॉल जार्डिक्स एंड स्टैंडर्ड सॉरी स्टैफोर्ड फ्रेजर ने। ओके, स्टैफोर्ड फ्रेजर और पॉल जार्डिक्स। अब यहां तक तो ठीक है। अब मेरे हिसाब से सारे इनपुट devices खत्म हुए। अगर कोई इनपुट डिवाइस रह गया तो आप बताना, मैं उसको यहां पे कवर करूंगा नेक्स्ट लेक्चर में। इनपुट devices जितने हमने पहले लेक्चर में बोले थे वो सारे लेक्चर, वो सारे ये खत्म हुए हैं कि नहीं, ये आप मुझे लेक्चर के नीचे बताओगे। MIDI की फुल फॉर्म भी आप लेक्चर के नीचे बताओगे। और इनपुट devices में जो हमने बोले थे पहले सारे इनपुट devices वो सारे खत्म अगर हुए तो ठीक है, नहीं तो आप नीचे कमेंट करोगे। आपके जहन में भी अगर कोई नया इनपुट डिवाइस आता है तब भी आप नीचे लिखेंगे, हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में एक दो अगर मिले तो करेंगे, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा है। 22 इनपुट devices यार, ये बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। अब कुछ devices ऐसे हैं जो कि इनपुट भी है और आउटपुट भी है, कुछ devices ऐसे हैं वो ऑलरेडी हमने कुछ पढ़ लिए, एक दो पढ़ लिए, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस, डबल devices भी पढ़ेंगे और आउटपुट devices भी पढ़ेंगे। तो आपको हम आज ये हमने आपको इनपुट devices खत्म कराए, वैसा वैसे मेरा प्लान था कि सारा खत्म कराऊं, लेकिन ट्यूसडे है आज और आज आपको ये पढ़ाया। फिर वेडनेसडे के दिन वो आउटपुट devices सारे, क्योंकि वो ज़्यादा नहीं है, और जो इनपुट आउटपुट devices हैं वो पढ़ेंगे। फिर हम थर्सडे के दिन पढ़ेंगे प्रोसेसर के बारे में, जो प्रोसेसिंग devices है उनके बारे में। और फिर फ्राइडे के दिन आपको एग्जाम लिया जाएगा सारे सारे मटेरियल का। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर एग्जाम जब आप लोगे, जब एक फ्राइडे एग्जाम हुआ, नेक्स्ट फ्राइडे जब एग्जाम होगा तो इस वाली फ्राइडे के जो पहले पढ़ा था वो भी होगा उसमें। हाँ भाई, जितना भी, जितने हफ्ते भी आपने पढ़ा है, जितना भी आपने पहली फ्राइडे और यहां तक पढ़ा है, सारे मटेरियल का एग्जाम लिया जाएगा आपको फ्राइडे के दिन।
तो तैयार रह लीजिए, फ्राइडे के दिन आपको पुरानी बातें भी रिपीट करनी पड़ेगी। ऐसा ना हो कि आप आगे दौड़ और पीछे छोड़ करोगे। तो आज मैंने थोड़ा सा कम ही पढ़ा लिया, वैसे मैं 40 मिनट्स का लेक्चर देता हूँ या 30 से ऊपर ही देता हूँ, तो आज मैंने कम ही पढ़ा लिया, ठीक है। आज मेरा थोड़ा सा सिर दर्द है। ओके ओके ओके। और हाँ, ये भी बताऊंगा, इसके बाद और एक लेक्चर भी आएगा मेरा, इकोनॉमिक्स का भी और पॉलिटी का भी, और भी लेक्चर आएंगे आपको टाइम टू टाइम। चलिए ठीक है, ओके बाय।